नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल हिंदी साहित्य सरिता पर। दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे हिंदी की उपभाषाएं एवं बोलियां। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं हिंदी का क्षेत्र कहाँ कहाँ तक है, हिंदी कहाँ कहाँ तक फैली हुई है। तो हिंदी पश्चिम में अम्बाला यानी कि हरियाणा से लेकर पूर्व में पूर्णिया बिहार तक तथा उत्तर में बद्रीनाथ केदारनाथ उत्तराखंड से लेकर दक्षिण के खंडवा मध्य प्रदेश तक बोली जाती है। इस क्षेत्र में दोस्तों नौ राज्य आते हैं और इन नौ राज्यों को हिंदी भाषी क्षेत्र कहा जाता है। वो नौ राज्य हैं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, हरियाणा व हिमाचल प्रदेश और एक केंद्र शासित प्रदेश हमारी राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, वह भी इसी क्षेत्र में हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत आती है। इस क्षेत्र में भारत की कुल जनसंख्या के लगभग तैंतालीस प्रतिशत लोग रहते हैं। तो ये हो गया हिंदी का क्षेत्र दोस्तों। अब हम लोग समझ लेते हैं कि पहले हमारी बोली, उपभाषा और भाषा होती क्या है। तो बोली किसे कहते हैं? तो बोली एक छोटे क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को बोली कहते हैं। बोली में साहित्य रचना नहीं होती। कोई भाषा बोली के अंतर्गत आती है तो उसमें साहित्य रचना नहीं होती है दोस्तों। और जब वह बोली उपभाषा बन जाती है, अगर किसी बोली में साहित्य रचना होने लगती है और क्षेत्र का विस्तार हो जाता है तो वह बोली न रहकर उपभाषा बन जाती है और भाषा उपभाषा ही फिर भाषा में परिवर्तित हो जाती है। साहित्यकार जब उस उपभाषा को अपने साहित्य के द्वारा परिनिष्ठित सर्वमान्य रूप प्रदान कर देते हैं तथा उसका और क्षेत्र विस्तार हो जाता है तो वह भाषा कहलाने लगती है। अर्थात एक भाषा के अंतर्गत कई उपभाषाएं होती हैं तथा एक उपभाषा के अंतर्गत कई बोलियां होती हैं। आप लोग समझ गए होंगे दोस्तों। हिंदी क्षेत्र की समस्त बोलियों को पांच वर्गों में बांटा गया है। इन पांच वर्गों को उपभाषा कहा जाता है। इन उपभाषाओं के अंतर्गत अठारह बोलियां आती हैं। दोस्तों, हमारी ये पांच उपभाषाएं अपभ्रंश के तीन रूपों से विकसित हुई हैं। अर्धमागधी अपभ्रंश से पूर्वी हिंदी, मागधी अपभ्रंश से बिहारी हिंदी और शौरसेनी अपभ्रंश से पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी। ये तीनों हिंदियाँ शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई हैं। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी आती हैं दोस्तों। अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन बोलियां आती हैं और इन तीन बोलियों को हम लोग एक छोटी सी trick से याद रख सकते हैं दोस्तों। वह trick है अ ब छ। जैसे अ ब शादा होता है वैसे ही हम लोग यहाँ पर अ ब छ याद रखेंगे। अ ब छ पूर्वी हिंदी, अ ब छ अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। अ से अवधी, ब से बघेली और छ से छत्तीसगढ़ी। फिर है दोस्तों बिहारी हिंदी, जिसके अंतर्गत मैथिली, मगही और भोजपुरी आती हैं। भोजपुरी को अंगिका भी कहा जाता है। इन बोलियों को हम लोग मैम भो से याद रख सकते हैं। मैम भो, मैं से मैथिली, म से मगही और भो से भोजपुरी।
फिर है पश्चिमी हिंदी, इसके अंतर्गत ब्रजभाषा, खड़ी बोली, कन्नौजी, बुंदेलखंडी, हरियाणवी बोलियां आती हैं। हरियाणवी को दोस्तों बांगरू और जाटू भी कहते हैं। इसे हम लोग खब्र कहबू से याद रख सकते हैं। खब्र कहबू, ख से खड़ी बोली, ब ब्र से ब्रजभाषा, क से कन्नौजी, ह से हरियाणवी और बू से बुंदेलखंडी। तो इससे हम लोग इसे याद रख सकते हैं दोस्तों। अगर आप लोगों को ये थोड़ा अटपटा लग रहा है तो आप लोग इसे ऐसे भी याद रख सकते हैं। फिर राजस्थानी हिंदी, जिसमें मा-, मेवाती, मालवी, जयपुरी और मार-, मारवाड़ी बोलियां आती हैं। तो इन बोलियों को हम लोग माँ जय में माँ से याद रख सकते हैं। माँ जय में माँ, माँ से मालवीय,
जय से जयपुरी, में से मेवाती और दूसरी माँ से मारवाड़ी। दो माँ है दोस्तों, एक से मालवी हो जाएगा और एक से मारवाड़ी, तो माँ जय में माँ।
फिर है पहाड़ी हिंदी, तो इसमें आती हैं गढ़वाली, कुमायूनी और नेपाली। इसे हम लोग गकुने से याद रख सकते हैं। गकुने, ग से गढ़वाली, कु से कुमायूनी और ने से नेपाली। तो ये छोटी छोटी ट्रिक्स हैं दोस्तों, अगर आप लोगों को पसंद आई हैं तो प्लीज़ आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं इन बोलियों का विकास।
दोस्तों आप लोग इस मैप से भी समझ सकते हैं कि पहाड़ी हिंदी पहाड़ी क्षेत्र में इस एरिया में बोली जाती है, जिसमें गढ़वाली, कुमायूनी और नेपाली यहाँ पर ये बोली जाती है। फिर राजस्थानी हिंदी देख लेते हैं, मेवाती, मालवी, जयपुरी और मारवाड़ी। तो ये मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती, मालवी ये राजस्थान का एरिया है और यहाँ पर ये राजस्थानी बोलियाँ बोली जाती हैं। पश्चिमी हिंदी ये ब्रजभाषा, खड़ी बोली, कन्नौजी और हरियाणवी ये इस एरिया में बोली जाती हैं। और बिहारी हिंदी, मैथिली, मगही, भोजपुरी ये यहाँ पर बोली जाती हैं दोस्तों। ये बिहार का क्षेत्र है। और पूर्वी हिंदी जो अबछा हमने बताया था, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, वो ये यहाँ पर बोली जाती हैं इस क्षेत्र में। तो इससे आप लोगों को क्लियर हो गया होगा दोस्तों।
दोस्तों बोली का विकास विभाषा में और विभाषा का विकास भाषा में होता है। सबसे पहले बोली, फिर विभाषा और फिर उससे भाषा बनती है। भाषा जैसे कि खड़ी बोली हमारे देश में, और विभाषा के अंतर्गत हिंदी क्षेत्र की प्रमुख बोलियां जैसे ब्रजभाषा, अवधी, खड़ी बोली, भोजपुरी, मैथिली, ये सब विभाषा के अंतर्गत आएंगी क्योंकि इन बोलियों में साहित्य मौजूद है। बोली तो हिंदी क्षेत्र की शेष बोलियां जिनका साहित्य इतना अधिक फैला हुआ नहीं है उन्हें हम बोली के अंतर्गत रखते हैं, जैसे कि मेवाती, मालवी, बुंदेली, कन्नौजी, ये हैं तो हिंदी की बोलियां ही, लेकिन इनमें साहित्य ज़्यादा नहीं मिलता है। दोस्तों खड़ी बोली का मूल नाम कौरवी है और इसका केंद्र है कुरु जनपद अर्थात मेरठ, दिल्ली के आसपास का क्षेत्र, जैसे कि बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, सहारनपुर, देहरादून, इन क्षेत्रों में यह अपने ठेठ रूप में, मानक रूप में मिलती है। इसके बोलने वालों की संख्या है एक दशमलव पाँच से लेकर दो करोड़ तक, डेढ़ से दो करोड़ लोग इसके बोलने वाले मिलते हैं।
फिर है दोस्तों भोजपुरी। भोजपुरी का केंद्र भोजपुर है और इसका प्रयोग क्षेत्र बनारस, जौनपुर, मिर्जापुर, गाजीपुर, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, आजमगढ़, बस्ती इत्यादि जिलों में यह बोली जाती है। इसके बोलने वालों की संख्या साढ़े तीन करोड़ के आसपास है। देश के बाहर भी यह बोली जाती है। तो देश के बाहर सूरीनाम, फिजी, मॉरिशस या गाना, त्रिनिडाड में यह बोली जाती है। नेक्स्ट बोली है मैथिली। तो मैथिली दोस्तों यह दो लिपियों में लिखी जाती है, एक तो तिरहुता लिपि में और एक देवनागरी लिपि में। इसका केंद्र मिथिला है, लेकिन इसका प्रयोग क्षेत्र दरभंगा, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, मुंगेर आदि जिलों में यह बोली जाती है। इसके बोलने वालों की संख्या डेढ़ करोड़ है। दोस्तों अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर है दोस्तों ब्रजभाषा। इसका केंद्र मथुरा है। इसका प्रयोग क्षेत्र मथुरा, आगरा, अलीगढ़, धौलपुर, मैनपुरी, एटा, बदायूं, बरेली के आसपास का क्षेत्र आता है इस बोली के अंतर्गत। देश के बाहर यह ताजिकिस्तान में बोली जाती है। इसके बोलने वालों की संख्या तीन करोड़ के आसपास है दोस्तों। नेक्स्ट बोली है अवधी। इसका केंद्र अयोध्या है और प्रयोग क्षेत्र लखनऊ, इलाहाबाद, फतेहपुर, मिर्जापुर, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, फैजाबाद, गोंडा, बस्ती, बहराइच, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, बाराबंकी आदि जगहों पर यह बोली जाती है और इसके बोलने वालों की संख्या दो करोड़ है। देश के बाहर यह फिजी में बोली जाती है।
तो दोस्तों ये थी प्रमुख बोलियां और उनके क्षेत्र। दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही आप लोग कमेंट कर सकते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। और आप लोगों ने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं अपने नए वीडियो में नई trick के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।